सभी भाइयों को नमस्कार, सभी का स्वागत करते हैं आपके अपने चैनल yadav dairy farm पे। मैं आपका अपना Manjeet Yadav आज फिर से आप भाइयों के लिए एक मुर्रा पशुधन लेके हाजिर हुए हैं और वीडियोज़ के ज़रिए आपको बारंबार अच्छा और उम्दा क्वालिटी का पशुधन दिखाने का एक माध्यम मात्र, जिसमें हम सोशल मीडिया के ज़रिए आप तक वीडियोज़ हैं उनको पहुंचाते रहते हैं। तो आज उसी प्रयास में हम अपने फार्म से ही ये वीडियो लेके आ रहे हैं। तो जो भाई पहली बार स्क्रीन पे इस वीडियो को देख पा रहे हैं वो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि इस तरह की कोई भी हम नई वीडियो डालें उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। और रेगुलर वीडियोज़ के लिए साथ में हमारे फेसबुक पेज को भी लाइक करें ताकि वहां भी नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। हमारा जो फार्म है उसका एड्रेस मैं एक बार ज़रूर बताना चाहूँगा। काफ़ी भाई हैं जो नए जुड़े हैं और जो पहले से जुड़े हुए हैं सभी भाइयों को पता भी होगा। तो हमारा जो फार्म है गांव खेड़ा थरू, District.Jhajjar, Haryana से ये वीडियो लेके आ रहे हैं। झज्जर जिसने एक से एक शानदार पशुधन दिए हैं। बार बार हमारे जो नॉर्मल किसान पशुपालक भाई हैं जिन्होंने बड़े बड़े रिकॉर्ड दे अपने ज़िले का जो नाम है वो आज सोशल मीडिया पे चमकाया है। काफ़ी भैंसें निकली झज्जर से, लीलू राम जी, मामन सिंह जी, बलवान फौजी, अश्वनी भाई जिनके फार्म से भी एक भैंस ने मिल्किंग करवाई। मोस्टली इकतीस तीस किलो दूध तक की भैंसें हमारे झज्जर ज़िले में जो मिली। बड़ा ही गर्व होता है कि हम उस ज़िले में रहते हैं जहाँ पे इतने अच्छे मिल्क लाइन की बफलोज मिलती हैं। तो आज अपने फार्म से दूसरे ब्यांत की झोटी जिसकी वीडियो हम लेके आ रहे हैं, जो हमारे फार्म पे आए लगभग इसको आठ से दस दिन हो चुके हैं, क्योंकि बीच में ये डाउन आ गई थी दूध से किसी कारणवश और झोटी की बातचीत भी हो गई थी। सौदा होने के बाद जब दूध डाउन आया झोटी दूसरे पशु बिकने के कारण, तो हमने उस पशुपालक को मना कर दिया था कि वापस रिकवर करेगी तभी हम इसको बेचेंगे। उस टाइम लगभग इसमें पंद्रह लीटर दूध से प्लस ही था, हमने पंद्रह लीटर बताया था, लेकिन झोटी एक बार डाउन आ गई थी। अभी वापस चौदह लीटर दूध पे आ गई है, क्योंकि पास से दो पशु बिक के चले गए थे और झोटी थी जो अपने फार्म पे वो अकेली रह गई, जिसके कारण इसने जो दूध है वो डाउन कर दिया और थोड़ा दिल नहीं लगाया। अभी वापस जैसे ही एक आध पशु और आया है इसने फिर से मन लगा लिया। तो yadav dairy farm quality के मामले में शुरुआत से ही आप वीडियोज़ के ज़रिए देख पा रहे हैं, प्रयास उम्दा किस्म का पशुधन दिखाने का रहा है। तो आज ये झोटी है, इसका जो बात करें अडर की क्वालिटी आप देख सकते हैं, थनों की साइज़ काफ़ी अच्छा, बिल्कुल छोटे सींग की। और जो भाई घर रखने के लिए, घर पीने के लिए लेना चाहते हैं, इसमें एक मेन चीज़ मैं ज़रूर बताना चाहूँगा, झोटी के नीचे घी काफ़ी अच्छा है, क्योंकि लगभग मैं नहीं कहता ये 20 किलो दूध निकाल देगी, लगभग 15-16 लीटर दूध की भैंस है, लेकिन घी अच्छा है। तो जो भाई काफ़ी फ़ोन करते हैं स्पेशल कि हमें अपने घर के लिए चाहिए 15-16 लीटर दूध की हो, तो शौकीन भी है, सुंदरता का भी झोटी का कोई जोड़ नहीं है, बहुत ही सुंदर है, साइज़ अच्छा है, छोटे सींग की है और दूध भी है। दूसरी बात, नीचे से बहुत ही साफ़ सुथरी है। शायद इस इतने साफ पशु आपको फील्ड में अगर आप घूमते हो तो काफ़ी कम देखने को मिलेंगे। तो जो भाई देख रहे हैं, देखिए पीठ की चौड़ाई करीब से दिखाएंगे और जो अडर की क्वालिटी है ये देखिए बिल्कुल साफ सुथरा। आजकल मोस्टली जो भैंसें हैं उनमें अनबैलेंस काफ़ी मिलता है और मैं कहूँगा ये कोई बड़ी बात भी नहीं है, नॉर्मल 19-20 मिल जाता है, लेकिन इतनी साफ़ सुथरी झोटी बिल्कुल जेड ब्लैक टेल की, साथ में इसके मेल काफ है। और जो चुआई है, अगर कोई भी पशुपालक ऑल ओवर इंडिया इस झोटी को खरीदता है तो चुआई की फुल गारंटी होगी कि शायद इससे सॉफ्ट चुआई आपको किसी पशुधन की मिले। थन बहुत ही अच्छा बनाती है, चारे में खाने पीने में भी मान के चलिए आप लगभग जैसे जैसे सेट हुई है काफ़ी अच्छा खा रही है। उम्मीद अच्छे दूध की है, लेकिन फिर भी हम आपको ज़्यादा रेकमेंड नहीं करके, क्योंकि घी के हिसाब से झोटी का जो दूध है ज़्यादा फैट कंटेंट वाली हैं, वो पंद्रह किलो, चौदह किलो, सोलह किलो यही दूध निकालती हैं। लेकिन जो छोटे परिवार हैं जिनके कम लागत में दूध में काम चल जाता है और शौक शौकिया तौर पे जैसे इस तरह की झोटियाँ हैं, वो गुड़गांव साइड के जो पशुपालक हैं या बात करें हरिद्वार साइड के, काफ़ी जो इस तरह की झोटी सिलेक्ट करते हैं। साइड से आप थनों में स्पेसिंग देख पा रहे हैं और जब तक आप देखते रहेंगे खाती ही रहेगी, क्योंकि खाने पीने में मैं बार बार बता रहा हूँ अच्छी है। और ये एक पशुधन के लिए, एक पशुपालक के लिए काफ़ी अच्छी और बेनिफिट की बात होती है कि उसका पशु टाइम पे दाना खाए और अच्छी तरह से सेट रहे। तो आपको एक बार खोल के जो संपूर्ण व्यक्तित्व इसका इस वीडियो में दिखाएंगे ताकि देखने वाले भाई हैं वो संतुष्ट हो। काफ़ी बार जो पशुपालक हैं उनको पैर वगैरह में अगर समस्या हो तो पशुधन दिखाई नहीं पड़ता, लेकिन जब खुल के चलता है तो संपूर्ण दिखाई पड़ता है। चारों थन स्पेसिंग काफ़ी अच्छी, चारों थन अलग अलग और स्वभाव वाइज भी काफ़ी ठंडी है, जो कि मैं कहूँगा काफ़ी कम मिल पाती है इतने शांत स्वभाव की झोटी। ये देखिए ऊपर से जो पीठ पुट्ठा सींग। तो आप भाई जो वीडियो देख पा रहे हैं आप कमेंट में ज़रूर बताएं, किसी तरह का कोई टाइम वगैरह नहीं कि थन पे आई हुई है। तो आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना। कोई भाई खरीदना चाहता है संपर्क कर सकता है। सभी को मेरी तरफ से नमस्कार, सत श्री अकाल, राम राम, सलाम।